मीठा खाना तो सबको पसंद होता है हमारे यहां तो मीठा खाने के लिए अक्सर लोग बहाना ढून लेते हैं जैसे किसी का जन्म दिन है तो मिठाई मंगाली किसी का प्रमोशन हुआ या नौकरी लगी तब भी मीठा खाना खिलाने का खूब ट्रेंड है लेकिन हेल्थ के लिहाज से बहुत ज़ादा मीठा खाना सही नहीं डाइबटेस के मरीजों को मीठा खाने से बचने की सला दी जाती है इसी क्रम में एक और सवाल है जो लोगो अक्सर परिशान करता है वो है क्या मीठा खाने से यूरिक एसिड बढ़ता है नमस्कार, मैं हूँ सुख्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वगत है जिन फूट्स में जादा मात्रा में प्यूरीन पाये जाता है उनके सेवन से यूरिक एसिड बढ़ सकता है प्यूरीन एक तरह का कमपाउंड है इसके ब्रेकडाउन पर बोडी में यूरिक एसिड बनता है प्यूरीन नैचरल तरीके से हमारे शरीर में मौझूद होता है और वेज नॉन वेज तरह के आहार से भी मिलता है सीधे-सीधे तोर पर मीठा खाने से यूरिक एसिड में बढ़ोतरी नहीं होती है कोच ाINT किसम के आहर आपके यूरिक एसिड के इस तर पर को बढ़ाने में एहम भूमे के नभा सकते हैं ये foods या drinks किसी तरह के sweet food हो सकते हैं वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि यूरिक एसिड के बढ़ने को hyper uricemia कहा जाता है यूरिक एसिट के बढ़ने के पीछे अलग-अलग वजहें जमिदार होती हैं कई ऐसे food items होते हैं या high fructose कौन सिरफ होते हैं जिसमें काफी जादा मात्रा में शुगर होता है fructose एक किस्म का natural sugar है जो फालो के juice और कई खास किस्म के खादिपदार्तों में मौझूद होता है fructose को liver में metabolize किया जाता है जहां ये यूरिक एसिट के production को बढ़ाता है अगर आप जाने अन जाने काफी जादा मात्रा में fructose का सेवन कर बैठते हैं तो इससे आपके ब्लड में यूरिक एसिट का स्तर बढ़ सकता है मीठे आहार या स्वीट ड्रिंक का काफी जादा मात्रा में सेवन करने से वजन बढ़ सकता है मोटा पाया वजन बढ़ने से हाइपर यूरी सीमिया और गाउट जो के और्थराइटिस का एक प्रकार है का खत्रा बढ़ जाता है शरीर के अतरिक्त चर्बी इंसुलिन प्रतिरोध को बढ़ावा देती है जिससे यूरिक एसिट का स्तर बढ़ता है वहीं डाइट में जादा शुगर और मीठा होने से इंसुलिन रेजिस्टेंस होने का खत्रा बढ़ जाता है इंसुलिन रेजिस्टेंस एक ऐसी स्थिती है जिसमें कोशिकाएं इंसुलिन के प्रभाव पर प्रतिक्रिया देना कम कर देती है इंसुलिन रिजिस्टेंस की वज़े से यूरिक ऐसे बढ़ता है तो लाल अस वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें